नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कविता राना विश्व के सबसे बड़े रेल नेटवर्क में भारतिय रेल नेटवर्क का चौथा स्थान है भारतिय रेलवे ट्राइक की कुल लंबाई 92,081 किलो मीटर है और भारतिय रेल प्रते दिल 66,687 किलो मीटर की दूरी तै करती है यदि रेल मंत्रा लेके आकड़ो की माने तो 2015 और 2016 में आठ करोड लोगों ने प्रेल में यात्रा की सुविधाय देने और उनकी यात्रा को सफल बनाने के लिए 7,216 नए रेलवे स्टेशन भी बनाए गए आपने अभी तक रेलवे में बहुत सफल किया होगा और बहुत ज़्यादा जगा आप घूमे भी होंगे लेकिन क्या आपको पता है कि स्टेशन के नाम के आखरी में Central Terminal या फिर Junction क्यों लिखा हुआ होता है आखर Central Junction और Terminal का मतलब क्या होता है आखर क्यों उस शेहर के नाम के बाद में Central या फिर Junction लिखा जाता है आज हम आपको बताएंगे कि आखर नाम के अंत में ये सब क्यों लिखा होता है और इसका दिल्चस किस्सा क्या है हम सब से पहले टर्मिनल की बात करेंगे और फिर जंक्षन की दिल्चस जानकारी आपको देंगे रेलवे की भाषा और उसके सिस्टम के अनुसार यदि किसी रेलवे स्टेशन के नाम के अंत में टर्मिनल लिखा हुआ होता है तो उसका मतलब होता है कि जिस दिशा से ट्रेन आई है उसे दिशा में वह वापसी चली जाएगी अगर दूसरे शब्दों में कहें तो कह सकते हैं कि इसके आगे रेलवे ट्रैक खत्म हो जाता है इसलिए train जिस दिशा से आती है वापस उसी दिशा में चली जाती है और इसलिए कई जगा नाम के अंत में टर्मिनल लिखा हुआ होता है है ना मज़ेदार जानकारी और ये जानकारी जानकर हुई ना है रानी ठीक है अब आगे बढ़ते हैं और ये बताते हैं कि भारत में कितने टर्मिनल स्टेशन है तो भारत में कुल 27 ऐसे रेल्वे स्टेशन है जिनके अंत में टर्मिनल लगा हुआ है और इन स्टेशनों में से सबसे प्रमुक स्टेशन है चत्रपती शिवाजी टर्मिनल और लोग तो आप समझ जाईए कि वहाँ पर ट्रेन के आने जाने के लिए तीन से ज्यादा रास्ते बने हुए हैं जिस रास्ते से ट्रेन आई है इसके अलावा दो अन्य रास्तों से ट्रेन स्टेशन छोड़ती है तो स्टेशन के अंत में जंक्षन लिखा हुआ होता है भारत में कुल प्रमुक जंक्षन स्टेशनों में मत्रा जंक्षन, सालेम जंक्षन, विजेवाडा जंक्षन, बरेली जंक्षन है तो ये रही जंक्षन और टर्मिनल की जान करें अब अब जब भी ट्रेइन से यात्रा करें तो अगर जंक्शन और टर्मिनल लिखा दिखें तो चौकेगा नहीं, सोचेगा जरूर देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए अब बने रहिए हमारे साथ